Hello everyone, welcome back to my channel. तो गाइस आज के वीडियो में हम लोग सीखेंगे कि Simple Net से हम किस तरह से एक डिजाइनर दुपट्टा जो है डिजाइन कर सकते हैं। देख सकते हैं आप लोग। तो इसको डिजाइन करने के लिए मैंने यहाँ पर ये एक हमारी ट्रायंगल वाली जो लेस होती है वो मैंने ली है, कुछ इस तरह की है। और ये एक गोटा पट्टी वाली लेस है ये भी, और ये कुछ इस तरह से है। और यहाँ पर जो हमारे ये आ, ये ना हमने पेस्ट करने होते हैं गम से, जो हमारा फैब्रिक ग्लू होता है उससे हमने इसको पेस्ट करना होता है। तो ये पेस्टिंग वाले हमारे जो नग स्टोन भी बोलते हैं वो है, और ये है हमारा फैब्रिक ग्लू। इससे अगर हम चिपकाते हैं ना, इससे पेस्ट करते हैं तो फिर वो निकलता नहीं है, ठीक है जी। तो चलिए अब हम इसको जो है सिलना शुरू करते हैं। किस तरह से हमने बनाना है वो मैं आप लोगों को बताती हूँ। तो जी सब ये हमारा दुपट्टा है। तो सबसे पहले हमने क्या करना है, दुपट्टे की नेट है, इसको हमने सबसे पहले इस तरह से ऐसे खोल लेना है। और सबसे पहले जो है हम इसकी किनारी को इस तरह से ऐसे, हमने कोई डबल फोल्ड नहीं करना है ऐसे, हमने सिर्फ सिंगल इसको इस तरह से ऐसे फोल्ड करना है चारों साइड से। और जब हमारे कॉर्नर्स आएंगे तो हम इस तरह से ऐसे इसको फोल्ड कर देंगे, मतलब चारों साइड से हमने इसको इस तरह से ऐसे फोल्ड करना है। और अगर आपकी नेट पे जो है वर्क है और आपको सीधा उल्टा पता चल रहा है कि आपकी नेट सीधी और उल्टी कहाँ है, तो आपने सीधे साइड पर ऐसे करना है, ठीक है जी। उल्टे साइड पे नहीं करना है, सीधे साइड पे ऊपर की साइड आपने इस तरह से ऐसे करना है, क्योंकि फिर हम यहाँ पर लेस लगाएंगे तो नीचे से हमारी बहुत अच्छी फिनिशिंग आ जाएगी, ठीक है जी। तो हमने ऊपर की साइड इस तरह से ऐसे इसको जो है स्टिच करना है।
तो जी हम इस तरह से यहाँ पर इस पर सिलाई लगाना शुरू करेंगे। और ये सिलाई आपने बड़ी लगानी है, क्योंकि बाद में अगर आप चाहें कि आपको और अच्छी फिनिशिंग चाहिए तो आप इसे बाद में खोल भी सकते हैं। इसे हम सिर्फ इस तरह से ऐसे रोकने के लिए जो है सिलाई लगा रहे हैं। तो देखिए पूरे पर हमने जो है इसी तरह से ऐसे ही सिलाई लगानी दी, लगा, लगा देनी है। और अब देखिए इस तरह से हम जब हमारा कॉर्नर आ जाएगा तो हम उसको इस तरह से ऐसे फोल्ड करेंगे और सिंपली हम जो है सिलाई लगा देंगे। हमारे कॉर्नर्स नहीं बिगड़ने चाहिए, इस बात का हमने बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है। तो अब इसी तरह से जो है मैं पूरी चुन्नी पर पूरा जो हमारी नेट है उस पर सिलाई लगा दूंगी। और देखिए हमारे जो कॉर्नर है वो इस तरह से बनने चाहिए, ठीक है जी। अब इतना करने के बाद हमने क्या करना है, जो हमारी ट्रायंगल वाली लेस थी हमने सबसे पहले उसको लेना है। तो जी ये है हमारी ट्रायंगल वाली लेस। और अब इस लेस के ट्रायंगल जो है हमें दिखा दिखाने हैं अपने दुपट्टे में। तो देखिए ये हमारा जिस साइड से ऊपर था, मतलब हमने ऊपर की साइड सिला था ना, लेकिन हम ये जो लेस है, मतलब जो हमारा ऊपर वाला साइड है उसको हम आ, मतलब पीछे पलट देंगे और इस लेस को ऐसे रखेंगे। ये देखिए इस तरह से, ये देखिए इस तरह से आगे की साइड हमने वो रखा है, मतलब पूरी लेस हमारी आनी चाहिए। और ये देखिए इस तरह से हम ट्रायंगल को ऐसे दिखाते हुए इस तरह से ऐसे हाफ ट्रायंगल, जो हमारे ट्रायंगल है सिर्फ वही दिखे, पूरी लेस ना दिखे, उतने पर हम इस तरह से ऐसे सिलाई लगाते जाएंगे। और अब हमने जो हमारा दुपट्टे की नेट थी ना उसको हमने उल्टा कर लिया है, यानी कि जो हमारा फोल्डिंग वाला साइड था वो नीचे की साइड आ गया है। और देखिए ऊपर की साइड हमारा जो है फिनिशिंग वाला साइड है। तो देखिए इस तरह से जो है हम बिल्कुल कॉर्नर पर, बिल्कुल किनारे पर मतलब जो है इस तरह से ऐसे सिलाई लगाते जाएंगे। बस हमारे ट्रायंगल्स दिखने चाहिए, इस बात का आपने बस ध्यान रखना है। तो देखिए इस तरह से हम इसको ऐसे रखेंगे और पूरे पे मतलब पूरे चारों साइड पर हमने इसी तरह से ऐसे ही जो है सिलाई लगा देनी है और इसके कॉर्नर किस तरह से बनाने हैं वो भी मैं आपको बता दूँगी, क्योंकि ये गोटा पट्टी वाली लेस है तो बहुत ईजिली जो है फोल्ड होती है। तो देखिए हमने नाप लेना है, हमारा यहाँ तक आएगा और अब इसको ईजिली हम इस तरह से ऐसे फोल्ड कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से नापेंगे पहले, यहाँ तक ये वाला ट्रायंगल है हमारा, इसको हम इस तरह से ऐसे फोल्ड कर देंगे। और जो हमारी वैसी चौड़ी वाली जो स्टिप वाली लेस होती है ना, उनके कॉर्नर बनाने में मुश्किल होती है, लेकिन जो ये हमारी गोटा पट्टी वाली लेस होती है ना, ये बहुत सॉफ्ट होती है, तो इसको फोल्ड करने में कोई भी दिक्कत नहीं होती है। तो देखिए कितनी ईजिली जो है हमारा कॉर्नर बन जाएगा, अभी आप लोग देखिएगा। अब हम इस तरह से ऐसे इसको घुमा लेंगे, ये देखिए इस तरह से, और अब यहाँ पर हमने सिलाई लगा देनी है। ये देखिए इस तरह से जो है हमारा कॉर्नर बनकर तैयार होगा। जब भी, भी आप दुपट्टा डिज़ाइन करें, स्टाइल करें ना, तो आपने उसका कॉर्नर जो है वो बहुत ज़्यादा फिनिशिंग के साथ बनाना है, क्योंकि कॉर्नर से ही हमारे दुपट्टे में जो है फिनिशिंग आती है बहुत अच्छी। तो देखिए अब मैंने जो है चारों साइड पर इस तरह से लेस लगा ली है, देख सकते हैं आप लोग। और अब देखिए यहाँ पर करके मैं एक्स्ट्रा सिलाई कर कर इसको जो है निका मतलब इसकी जो सिलाई है वो ख़त्म करूँगी। ये देखिए मैं आपको पास से भी दिखा देती हूँ ताकि आप लोगों को अच्छे से दिखे कि ये किस तरह से जो है हमारा दिख रहा है। तो देखिए ये हमारा कुछ इस तरह से दिखेगा, ये हमारा फ्रंट साइड है, ठीक है ना, ये अभी हमारा फ्रंट साइड है। अब जो हमारी दूसरी लेस थी ना गोटा पट्टी वाली, उसको हमने लगाना है। तो देखिए अब हमारी जो ये वाली लेस है इसको हम इसके ऊपर इस तरह से ऐसे लगाएंगे, बस हमने ट्रायंगल दिखाने हैं, बाकी पूरी लेस को हम छुपा देंगे, इससे हाइड कर देंगे। और देखिए जो हमने ये लेस लगाई है इसको मैंने पहले ऊपर की साइड ऐसे फोल्ड कर दिया है ताकि बहुत अच्छी फिनिशिंग आए। तो ये देखिए अब इस तरह से बिल्कुल ट्रायंगल को दिखाते हुए बिल्कुल फिनिशिंग के साथ हमने जो है सिलाई लगानी है। नीचे मैंने रेड कलर का धागा यूज़ किया है और ऊपर मैंने गोल्डन कलर का ही धागा यूज़ किया है ताकि बहुत अच्छी फिनिशिंग आए। अब देखिए कॉर्नर हम बना रहे हैं, सेम हमने अपनी लेस को इस तरह से ऐसे पकड़ा है और उसको घुमा दिया है। तो देखिए इसका कॉर्नर खुद ब खुद अपने आप से बन जाएगा क्योंकि इस लेस को मोड़ने में कोई भी दिक्कत नहीं होती है। तो देखिए एक कॉर्नर हमारा इस तरह से ऐसे बन गया है। अब दूसरी साइड से भी हम इस तरह से ऐसे सिल लेंगे और आप लोग देख सकते हैं कि कितनी फिनिशिंग के साथ हमारा कॉर्नर बना है। और अब हमने इस साइड की सिलाई इसी तरह से पूरी चुन्नी पर ऐसे ही लगा लेनी है। ये देखिए थोड़ी एक्स्ट्रा हम कट करेंगे जब हमारी कंप्लीट हो जाएगी और उसको ऐसे अंदर की साइड ऐसे फोल्ड कर देंगे तो बहुत अच्छी हमारी फिनिशिंग आ जाएगी। तो जी देखिए अब एक साइड से हमारी पूरी सिल गई है। अब जो हमारा कॉर्नर बना है उसको हम सबसे पहले देखिए इस तरह से ऐसे सिलेंगे घुमाते हुए और पक्का कर लेंगे एक। अब इस साइड से हम इसको ऐसे सिलेंगे और अब जो है हम जो हमारी दूसरी साइड पे जो लेस रह गई है, लेस का दूसरा साइड, उसको हमने सिंपली इस तरह से ऐसे सिल लेना है चारों साइड से।
तो देखिए हमारा चारों साइड से ये सिल गया है और बहुत फिनिशिंग के साथ हमारे कॉर्नर्स भी बने हैं, देख सकते हैं आप लोग, फ्रंट साइड से भी और बैक साइड से भी। अब जो हमारी लेस है सिंपल वाली, उसको हमने इस तरह से थोड़ा सा गैप छोड़ते हुए हमने इसको भी ऊपर से ऐसे फोल्ड करते हुए हम लगाएंगे। ये देखिए इस तरह से। मैं बॉर्डर थोड़ा और चौड़ा चाह रही थी तो इसलिए मैंने एक और लेस यहाँ पर लगाई है। आप अपने अकॉर्डिंग लगा सकते हैं, अगर आपको और चौड़ा बॉर्डर चाहिए तो आप दो तीन लेस भी लगा सकते हैं, बट मेरे को जो है वो दो ही लेस चाहिए क्योंकि इतना ज़्यादा मुझे हैवी दुपट्टा नहीं चाहिए।
तो जी देखिए अब इसके भी कॉर्नर हम इसी तरह से ऐसे ही सेम ऐसे फोल्ड करते हुए बना देंगे। ये देखिए इस तरह से। और गैपिंग का आप ध्यान रखिएगा कि एक जैसी आपने गैपिंग रखनी है बिल्कुल। और अगर आपसे ऐसे गैप बिल्कुल बराबर ना हो तो आप पहले निशान लगा लें, उसके बाद इसको जो है बनाएं। तो देखिए अब इस तरह से जो है हम पूरी जो दुपट्टा है हमारा उस पर लेस लगा लेंगे। तो जी ये वाली लेस भी हमने चारों साइड लगा ली है। अब जो हमने दूसरी लेस लगाई थी उसके हमारा इस साइड की सिलाई रह गई है। तो देखिए सेम कॉर्नर को ऐसे हम सिलते हुए इसको भी ऐसे सिंपल सिलाई लगा देंगे पूरे दुपट्टे पर। और फिर उसके बाद जो है हमने इस पर स्टोन किस तरह से लगाने हैं वो मैं आपको दिखाऊंगी। पहले मैं आपको इसकी लेस दिखा देती हूँ। देख लीजिए आप लोग कितनी फिनिशिंग के साथ जो है हमारा दुपट्टा बनकर तैयार हुआ है और बहुत खूबसूरत लग रहा है, फ्रंट साइड से भी और बैक साइड से भी आप लोग देख सकते हैं। अब हमने इसमें जो है स्टोन वर्क करना है, तो चलिए अब हम वो करते हैं। तो देखिए अपने दुपट्टे को सीधा हमने जो है इस तरह से ऐसे बिछाना है सबसे पहले। और अब एक हमारा फैब्रिक ग्लू आता है, हमने वो लेना है। तो देखिए अब जितनी जितनी दूरी पर आपने लगाने हैं या आपने फ्लावर बनाना है, जैसा भी आपने डिज़ाइन बनाना है उसके अकॉर्डिंग आप ग्लू पहले इस तरह से ऐसे लगा लें। और अब एक एक स्टोन जो है हमने इस पर रखते जाना है। अभी जो हमारा ग्लू है वो गीला है तो आप लोगों को वाइट वाइट दिख रहा होगा, स्टोन की चमक नहीं दिख रही होगी। अभी मैं आप लोगों को जो है पूरा कंप्लीट करने के बाद इसको दिखाऊंगी। देखना कितना खूबसूरत लग रहा था, क्योंकि मैं तो वॉइस रिकॉर्ड बाद में कर रही हूँ। और बहुत सुंदर जो है हमारा दुपट्टा बनकर तैयार हुआ है। तो देखिए यहाँ पर मैंने जो है पूरा आप लोगों को दिखाया है कि मैंने किस तरह से मतलब थोड़े थोड़े गैप पर मैंने पूरी चुन्नी पर जो है ये स्टोन लगाए हैं। अब इसके सूखने के बाद का जो है मैं आप लोगों को दिखाती हूँ कि ये किस तरह से दिखेगा।
तो गाइज़ ये है हमारा दुपट्टा जो कि बनकर तैयार हो गया है और आप लोग देख सकते हैं कितनी फिनिशिंग के साथ जो है बनकर तैयार हुआ है। और जो इसके स्टोन्स थे वो भी सूख गए हैं, देख सकते हैं आप लोग। अब ये गोल्डन कलर के जो है दिखने लगे हैं और बहुत सुंदर जो है हमारी चुन्नी बनकर तैयार हुई है। और I hope कि आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रही होगी वीडियो। हेल्पफुल रही हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा और शेयर करिएगा। और जब भी, भी मैं ये वाला सूट वेयर करूंगी तो इसकी जो पिक्चर होगी वो इंस्टाग्राम पर अपलोड करूंगी, तो मुझे इंस्टाग्राम पर जरूर फॉलो करिएगा। तो मेरा जो इंस्टा हैंडल है वो है nehafashionholic dot zero nine. तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।